Hello friends, welcome to the chef. चलिए आज हम बनाएँगे aloo palak की टेस्टी सी सब्ज़ी। aloo palak जिसके अंदर बहुत ज़्यादा ही पौष्टिक मिनरल, आयरन, विटामिन ये सभी तत्व पाए जाते हैं और आँखों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये। तो इस पौष्टिक सब्ज़ी को हमने कैसे बनाया है देखते हैं। यहाँ हम कढ़ाई में सौ ग्राम तेल लेंगे और बारीक कटा लहसुन अदरक हम इसमें डाल देंगे। हमने एक गट्टी लहसुन और दो इंच अदरक के टुकड़े लिए थे जिसे हमने बारीक काट लिया था। अब हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे और साथ ही हम इसमें डाल देंगे दो तीन हरी मिर्चें, वो भी बारीक कटी हुई। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे और साथ ही हम इसके देखिए आलू लिए यहाँ पे हमने, जो हमने लगभग आधा किलो आलू लिए हैं जिसको हमने बारीक काट लिए हैं इस तरह से। और इन आलूओं को भी हम ये लहसुन अदरक फ्राई होने के बाद इसमें डाल देंगे। देखिए ये लहसुन अदरक फ्राई हो चुका है तो हम इसमें अपने आलू डाल देते हैं और आलू डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हम बहुत थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसमें, सिर्फ आलू जितना। और दो मिनट के लिए हम इसे ढक के पकाएँगे ताकि हमारे को आलू हल्के से गलाना है बिल्कुल। यहाँ पे हमने एक किलो पालक ली है जिसे हमने धो के साफ करके छलनी में जाली में रख दिया है जिससे इसका पानी निथर जाए। अब हम आलू चेक कर लेते हैं। सिर्फ हमें आलू दो मिनट के लिए ही ढकना थे क्योंकि बाकी आलू हमारे पालक के साथ गलेंगे। इन्हें हाफ हाफ ही गलाना है हमें इन्हें। अब हम इसमें पालक डाल देते हैं और पालक क्योंकि देखने में हरी जब होती है तो ज़्यादा होती है तो इसे थोड़ी थोड़ी करके डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। अब जैसे जैसे ये पकेगी तो पालक बैठती जाएगी और पानी छोड़ती जाएगी, इसीलिए हमें पालक थोड़ी थोड़ी करके ही डालना है ताकि अच्छे से सारी पालक ऊपर नीचे मिक्स हो जाए। ये देखिए सारी पालक को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। पालक में भी अपना बहुत ही पानी होता है जो पानी छोड़ती है बहुत। देखिए यहाँ पालक ने कितना पानी छोड़ दिया है। और इस पानी को हमें तेज़ गैस पे सुखाना है। और ज़्यादा पानी होता है तो फिर हम भाजी को आसपास कर लेते हैं ताकि बीच में पानी पक पक के सूख जाए और हमारी भाजी ज़्यादा पक के ख़राब नहीं होए। देखिए यहाँ पे अब पानी सूख चुका है। थोड़ा टाइम लगता है पानी सूखने में, लेकिन पानी भाजी बहुत ही अच्छी बन के तैयार होती है क्योंकि हमने इसमें नमक नहीं डाला था भाजी में, तो हम भाजी के हिसाब से नमक डाल देते हैं। नमक आपको बहुत ध्यान से डालना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पालक में भी आयरन होता है तो थोड़ी सी नमक होता है इसमें। और एक टीस्पून हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे।
और इस सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हमारी सब्ज़ी अच्छे से बन के रेडी हो चुकी है तो हम इसे अब डिश आउट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितनी इजी तरीके से हमारी ये सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है, जिसके फ़ायदे तो आप जानते ही हैं कि आँखों के लिए बहुत ज़्यादा ही फ़ायदेमंद है हमारे लिए पालक। और ग्रीन वेजिटेबल तो सभी को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाती हैं तो हमें चाहती हूँ आप सभी इसका फ़ायदा उठाएँ, आप सब भी अपने किचन में इसको बना के तैयार करें इस ईजी तरीके से। फ्रेंड्स, अगर आपको बताई, मेरी बताई पालक की, aloo palak की रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे LIKE, SHARE, SUBSCRIBE ज़रूर कीजिए ताकि मेरे वीडियो की आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, अपना ख्याल रखिए, बाय।